ठीक है, अब मैंने आपको एक हायरार्की बताई थी, तो केस नंबर वन पे आ जाएं क्योंकि हमें और सवाल आगे बढ़ने हैं, तो केस नंबर वन पे आए। नंबर ऑफ मोल तक समझ गए थे हम लोग बातचीत। तो देखिए एक ऑर्डर आपको मैंने सबसे पहले बताया था कि जैसे मॉलिक्यूल का सवाल आता है, मान लीजिए मान लीजिए किसी मॉलिक्यूल का सवाल आता है, मान लो H2 का सवाल आता है या N2 का सवाल आता है, O2 का सवाल आता है, मीथेन का सवाल आता है ना, इस टाइप के क्वेश्चन आपके पास आते हैं। तो आप क्या करेंगे, एक हायरार्की फॉलो करेंगे, एक ऑर्डर फॉलो करेंगे। इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन को कनेक्ट करना होगा आपको, है ना, किससे कनेक्ट करना होगा, एटम से, नंबर ऑफ एटम से। फिर उसकी कनेक्टिविटी ढूंढनी होगी आपको नंबर ऑफ मॉलिक्यूल से। फिर उसकी कनेक्टिविटी आपको ढूंढनी होगी कितने मोल्स हैं, और उसकी कनेक्टिविटी आपको ढूंढनी होगी गिवन मास से इन ग्राम। तो ये एक ऑर्डर है। अब इस तरीके से ये चीजें आपस में कनेक्टेड होती हैं, बराबर। टॉप चैट में चवालीस लोग आ चुके हैं, फटाफट session को और शेयर करिए, अपने दोस्तों को बताया करिए भाई, है ना, अड़ोस पड़ोस मोहल्ले में जिनको भी mole concept जिंदगी में नहीं समझ में आया, यहाँ सीख लें आकर के, मौका है। अब देखिए इनको आप कनेक्ट जब करना शुरू करेंगे तो कैसे कनेक्टिविटी ढूंढेंगे उस पर चर्चा करते हैं। तो कनेक्टिविटी ढूंढने का तरीका देखिए, सबसे पहले मान लो आपको गिवन मास दिया हुआ है, है ना, आपको गिवन मास दिया हुआ है और गिवन मास से आप चल रहे हैं किस तरफ, गिवन मास से आप चल रहे हैं नंबर ऑफ मोल की तरफ, है ना, गिवन मास से आप चले नंबर ऑफ मोल की तरफ। तो क्या करें भाई, कैसे निकालें, है ना, गिवन मास आपको दिया हुआ तो उससे नंबर ऑफ मोल्स कैसे निकालेंगे, चेक करिए। तो आपको ये पिछली क्लास में बताया गया था, बताना हम कौन सा केस चल रहा है, मॉलिक्यूल का केस चल रहा है या फिर एटम का केस चल रहा है। तो आप कहेंगे मॉलिक्यूल का केस चल रहा है। तो बताइए गिवन मास से आप मोल पे कैसे पहुंचते हैं, बताया गया था आपको, डिवाइड कर दें, किससे डिवाइड कर दें बताओ, ग्राम मॉलिक्यूलर मास से। बताई गए थे इसमें चीजें, इस पे छोटे छोटे सवाल भी आपको लगवाना शुरू करे गए थे, है ना। गिवन मास में क्या डिवाइड करते हैं, ग्राम मॉलिक्यूलर मास, ठीक है। तो आप कहां पहुंच जाएंगे, नंबर ऑफ मोल्स पे। फिर बताइए अगर मोल्स आपने बनाए हैं किसके, H2 के या N2 के या O2 के या मीथेन के, एंटिटीज ये हैं, इनके मोल्स आपने तैयार किए हैं, तो उसके अंदर मॉलिक्यूल्स कैसे निकालोगे, वन मोल समथिंग में एन नंबर ऑफ समथिंग, बताओ भाई, वन मोल समथिंग में एन नंबर ऑफ समथिंग, तो जितने भी मोल होंगे उसमें क्या मल्टीप्लाई कर दो, एन ए, एन ए मल्टीप्लाई करते आप कहां पहुंच जाओगे, नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स पे, बराबर। फिर आप जैसे मॉलिक्यूल पे आ चुके हैं तो उसके बाद आपको एटम्स निकालने हैं, तो एटम्स कैसे निकालोगे, एटॉमिसिटी से मल्टीप्लाई कर दो। जैसे कोई मॉलिक्यूल आपने लिया, उसके अंदर दो एटम है, तो जितने भी एटम उससे मल्टीप्लाई कर दें तो उसको बोलते हैं एटॉमिसिटी।
तो आप पहुंच जाएंगे नंबर ऑफ एटम्स पे। फिर एक बार आप नंबर ऑफ एटम्स पे पहुंच गए तो बताइए कि नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन पे पहुंचना, नंबर ऑफ प्रोटॉन पे पहुंचना, ये आपको पहले ही सिखाया जा चुका है। बोलो भाई, ये सब बातें हम लोग पहले ही कर चुके हैं। तो क्या आपको एक ऑर्डर दिख रहा है सवाल लगाते वक्त, है ना? सवाल लगाते वक्त एक ऑर्डर नजर आ रहा है आपको। अच्छा, ये ऑर्डर आपको कब फॉलो करना है भी बताना, ये ऑर्डर कब फॉलो करना है? जब आप कहां से कहां मूव कर रहे हैं, जब आप कहां से कहां मूव कर रहे हैं, तो जब आप यहां से यहां मूव कर रहे हैं ऐसे, चेक करिए, तो जब आप ऐसे मूव कर रहे हैं तो बताना आप ये ऑर्डर फॉलो करेंगे, ठीक है। अगर आप उल्टा काम कर रहे हैं, ये ऑर्डर फॉलो करने का मतलब समझ गए आप पूरी बात, है ना? आप शुरुआत कहां से करनी, गिवन मास आपको दिया होगा, अभी मैं सवाल भी लगाऊंगा लेकिन पहले पॉइंट समझिए। अच्छा, इसमें कोई भी फॉर्मूला रटने वाला नहीं, कुछ भी रटने का लॉजिक नहीं, एकदम सिंपल दिमाग पे बातें रखिए। ठेले से उठा के बताओ ये कॉन्सेप्ट लाया था मैं, गिवन मास दिया होगा ग्राम में, उसमें डिवाइड कर दो क्या एक मोल का मास है ना, मॉलिक्यूल में उसको क्या बोलते हैं, ग्राम मॉलिक्यूलर मास। आपको मोल मिल गया, मोल के अंदर एनए मल्टीप्लाई कर दो, आपको एंटिटीज मिल गई, इतने मॉलिक्यूल हैं। एक मॉलिक्यूल में कितनी एटॉमिसिटी, उससे मल्टीप्लाई कर दो, नंबर ऑफ एटम्स पे आ गए। फिर इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन न्यूट्रॉन में आपको पहले सिखा चुका हूं, क्लियर एकदम मामला। तो कुछ भी रटने का नहीं, एकदम लॉजिकल चल रहे हैं। अच्छा, अगर मान लीजिए ये तो इधर का ऑर्डर हो गया, अगर मान लो कल को आप वापस जाते हो ऐसे, बताओ भाई ये किस तरफ का ऑर्डर हो गया, ये इस तरफ आने का, देखो ऐसे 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 दिख रहा है, इस तरफ आ रहे हैं आप, इस तरफ आने का ऑर्डर आपको समझ में आ गया, इस तरफ आने का। तो अगर मान लीजिए इस तरफ जाना हो, वापस जाना हो ऐसे, मान लो आपको मोल से गिवन मास पे जाना हो या मॉलिक्यूल से मोल पे जाना हो, तो क्या करेंगे? तो आप जो कर रहे हैं उसका जस्ट अपोजिट कर देंगे। कितनों को बात समझ में आती है? अगर मैं वापस जाऊंगा तो बताइए इन चीजों का क्या कर दूंगा, जस्ट अपोजिट। तो जो डिवाइड कर रहा था वो मल्टीप्लाई कर दूंगा, जो मल्टीप्लाई कर रहा था वो डिवाइड कर दूंगा। कितनों को बात समझ में आई बोलो? एक तरफ का लॉजिक अगर दिमाग में तैयार है तो क्या अपोजिट साइड का लॉजिक आप खुद सोच सकते हैं? तोड़िए हुए बात क्लियर तो सवाल लगाया जाए। 48 लोग टॉप चैट में 50 के आसपास पहुंच गए, ठीक है। <clears throat> जैसा कि मैं चैट में देख पा रहा हूं, Syed Mafidul Hasan official god of physical chemistry, happy to be student of him, धन्यवाद। तो कई सारे पुराने स्टूडेंट भी आते हैं देखने के लिए, है ना, बढ़िया है। चलिए अब सवाल लगाते हैं इस पे, है ना, एक क्वेश्चन लिखिए इस पर। बात समझ में आ गई तो सब लोग ऐसे कर दो भैया, अंगूठा दिखा दो इसे, एक क्वेश्चन लिखते हैं, ठीक, नोट कर लिया। चलें, दोनों बातें समझ में आ गई, इधर जाने का तरीका भी समझ में आ गया, उधर जाने का भी समझ में आ गया। स्लाइड की नंबरिंग मैं करता चल रहा हूं सिस्टमेटिक बिल्कुल। यहाँ पे स्लाइड नंबर 1 है ये, स्लाइड नंबर 2 पे आइए। अगले पॉइंट पे एक क्वेश्चन करते हैं हम लोग। क्वेश्चन लिखो भी, आपके पास 56 ग्राम N2 है, ठीक है, और आपको कुछ बातों का जवाब बताना है इसके अंदर जो जो बातें पूछी जा रही हैं। पहला सवाल, पहला सवाल आपको बताना है कितने मोल्स हैं, है ना। सारे सवाल एक साथ लिख लेते हैं। पहले number of moles of N two, पहला सवाल एक लाइन से लिखते जाते हैं। Next, number of molecules of N two, बराबर। Next, total number of atoms. Next, total number of electrons. Next, total number of proton. Next, total number of neutron. अगला नेट चार्ज। नोट करो भाई, इतने सवाल बताने, कितने क्वेश्चन होंगे बताओ? तीन तीन छह सात सवाल आपको बताने। चलो स्टार्ट करो सब लोग कॉपी में, अपनी कॉपी पेन लेके बैठा करो, एक रफ कॉपी लेके बैठा करो साइड में, और बाकी एक पे नोट्स बनाते रहा करो प्रॉपर, ठीक है। चलिए, कितनों को सवाल समझ में आ रहा है? सारे आंसर एक साथ निकालिए और एक साथ चैट में सभी लोग डाल दें आप, सारे एक साथ, एक एक करके नहीं, सब एक साथ। पहले सब निकाल लो, सब निकाल लो, पहले सब निकाल लो, फिर एक साथ डिस्कस करते हैं पूरे। सभी लोग सारे सवालों के जवाब निकाल के रखें और एक साथ चैट में डाल दें, ठीक है। मैं चैट में देख रहा हूं भाई। एब्सोल्यूट अल्कोहल सर आ गए मैं, नमस्कार। दो तारीख को क्लास सर की, सर काफी दूर से आए हैं, क्लास लेंगे अब कह रहे हैं। चलो भाई बताओ, सबसे पहले अभी निकला नहीं भाई, आंसर आया नहीं मेरे को, ज्यादा लोगों का निकला नहीं है। हाँ हाँ, पढ़ाएंगे तो लोग नहीं आते, लोग मजे लेने आते हैं क्या? इन लोगों को रंगारंग कार्यक्रम ज्यादा पसंद आते हैं क्या? तो चलिए महिलाओं के लिए पिंक कलर ले लिया जाए इसी बात पे फिर, है, और शुरू किया जाए। सबसे पहले बताओ अभी छप्पन ग्राम एन टू, छप्पन ग्राम एन टू तो बताओ मोल निकालना सिखाया आपको, नहीं सिखाया? क्या सिखाया? पीछे पलट के देख लो, ये लो बताना। यहाँ पे अगर आपको छप्पन ग्राम एन टू दिया हुआ है गिवन मास, एकदम सिस्टमेटिक चलने देखिए। अगर आपको 56 ग्राम दिया हुआ तो क्या करो भाई, ग्राम मॉलिक्यूलर मास डिवाइड कर दो। किसका? जिसकी बात चल रही है। किसकी बात चल रही है? एन टू की बात चल रही है। तो बताएं इसका ग्राम मॉलिक्यूलर मास कितना है भाई? 28। हेलो, तो बताएं क्या 28 डिवाइड कर दें तो आप यहां से यहां पहुंच जाएंगे भी आराम से एकदम। बोलो 20, जो लिखा बस वो करते जाना आपको। देखिए 56 ग्राम एन टू दिया हुआ है, इसके अंदर ग्राम मॉलिक्यूलर मास डिवाइड कर दें 28, कहां पहुंच गया? मोल पे। बताओ कितने मोल आ गए? 2 मोल्स। 56 डिवाइड बाय, ये कार्यक्रम आपने जैसे ही किया आपको मिल गए 2 मोल। किसके मिले 2 मोल बताना? एन टू के। एंटिटी कौन है हमारी? N to. फिर बताइए आपको नंबर ऑफ मॉलिक्यूल पे जाना है तो क्या करेंगे बोलो? नंबर ऑफ मॉलिक्यूल पे जाने के लिए क्या करते हैं? 1 मोल समथिंग में एन ए समथिंग, तो 1 मोल एन टू के अंदर N A number of N two, तो एन ए से मल्टीप्लाई कर दीजिए। तो बताएं क्या आंसर हो जाएगा? टू एन ए। बताओ ये टू एन ए किस चीज का आंसर है भाई? ये क्या चीज निकाली आपने? मॉलिक्यूल्स निकाले। किसके मॉलिक्यूल्स निकालने हैं? एन टू के। क्लियर एकदम? फिर आपको बताना एटम्स चाहिए तो क्या करें? एटॉमिसिटी से मल्टीप्लाई करिए। एटॉमिसिटी बताएं कितनी है इसकी? एक एन टू के मॉलिक्यूल में कितने एटम है? सबसे बेसिक यहीं से शुरुआत की थी मैंने, याद करिए पहले लेक्चर में, है ना, कि एन टू कैसे बना है, कितने एटम्स हैं उसके अंदर। तो बताना एटॉमिसिटी कितनी? 2। चेक करो, एक एन टू कैसे बना है? 2 नाइट्रोजन एटम से, तो एटॉमिसिटी से मल्टीप्लाई करते। महिलाओं को पसंद आ रहा है कि पिंक कलर? तो बताइए इसका आंसर कितना हो गया? 2। जैसे आप मल्टीप्लाई करेंगे आपको आंसर मिल जाएगा फोर एन ए। ये क्या निकले बताना, फोर एन ए क्या निकाले मैंने? टाइप करना जरा, फोर एन ए क्या चीज है? फोर एन ए क्या निकाला मैंने? टाइप करना भी सब लोग जरा। हम्म, क्या है ये four N A? Hello, four N A क्या है चाचा बताओ तो। अच्छा एटम्स हैं, किसके? क्या काउंट किया फोर एन ए? फोर एन ए ये कह रहा मॉलिक्यूल काउंट किए, भगवान जरूर। फोर एन ए क्या काउंट किए? एटम्स काउंट किए। किसके? किसके एटम है? किसकी काउंटिंग कर रहे हो? एन के, एन टू के नहीं, एन टू के अंदर है एटम तो एन के है ना भाई। हाँ ठीक है, एन टू के नहीं चाचा, एन टू के अंदर निकालने नाइट्रोजन एटम, एन की बात हो रही, फोर एन ए एटम्स आ गए किसके? भगवान से डरो, एन के। समझ पा रहे हैं? 2 से मल्टीप्लाई करने का मतलब ही यही है ना कि एक एन टू में दो एन है, तो टू एन ए एन टू में कितने होंगे? इंटू टू कर देंगे तो फोर एन ए एटम्स है किसके? एन के। पॉइंट क्लियर है क्या? समझ पा रहे हैं बात? तो अब ये फोर एन ए एटम्स क्या निकाल के बैठे हैं, किसके एटम्स हैं? एटम्स तो एटम के काउंट करोगे ना, एन एटम है, एन टू थोड़ी एटम भैया। तो बेसिक बातों पे ध्यान दीजिए, धीरे धीरे यही चीजें आपके कॉन्सेप्ट बिल्ड करती हैं और खराब भी करती हैं, दोनों बातें। ठीक है, क्लियर है मेरे ख्याल से मामला बिल्कुल। अब आ जाए अपने आंसर्स पे, फटाफट आंसर पे चलें। आ जाओ भाई इधर फटाफट। नंबर ऑफ मोल्स बताओ कितने आ गए, बताओ क्या क्या आंसर है। अब यहाँ फटाफट भी लिख सकते हैं 56 डिवाइड बाय, पहला आंसर हो गया 56 डिवाइड बाय 28, कितने मोल आ गए वहां मैंने करके दिखा दिया आपको लॉजिकल तरीके से बिल्कुल। अब यहाँ फटाफट आंसर लिखते हैं 2 मोल्स ऑफ N2, फिर क्या किया उसमें Na मल्टीप्लाई किया 2 इंटू Na, ये आगे मॉलिक्यूल्स किसके, N2 के। फिर क्या किया इसके अंदर एटॉमिसिटी मल्टीप्लाई, तो टू एन ए इंटू टू यानी कि फोर एन ए, ये क्या आ गया बताओ एटम्स किसके, N के। फिर इसके अंदर क्या निकालना बताओ, इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन न्यूट्रॉन। बताओ इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन न्यूट्रॉन कैसे लिखोगे भाई? एक नाइट्रोजन एटम को सोचें जरा, एक नाइट्रोजन एटम क्या होता है सेवन एन फोर्टीन, इसके अंदर कितने इलेक्ट्रॉन है सेवन, प्रोटॉन कितने हैं सेवन, न्यूट्रॉन कितने हैं सेवन। तो एक नाइट्रोजन एटम के अंदर ये चल रहा है। अब अगर आपके पास दो नाइट्रोजन एटम होंगे तो दो से मल्टीप्लाई, तीन नाइट्रोजन एटम होंगे तो तीन से मल्टीप्लाई, तो आपके पास जितने नाइट्रोजन एटम है उतने से मल्टीप्लाई कर दो। बताओ कितने नाइट्रोजन एटम आपके पास, फोर एन है, तो फोर एन से मल्टीप्लाई कर दो। अरे ठीक है, तो बताइए एक एटम के अंदर अगर सात इलेक्ट्रॉन है तो बताओ अगर दो एटम होते तो कितने होते, सेवन इंटू टू, तीन होते तो सेवन इंटू थ्री, कितने एटम है आपके पास फोर एन है, तो फोर एन इंटू सेवन कर दो, आंसर आ गया। तो बताइए इलेक्ट्रॉन्स का आंसर कितना आ गया, फोर एन ए इंटू सेवन। कितनों को बात समझ में आई कैसे एकदम बेसिक से चल रहा है? तो बताइए आंसर कितना आ गया, कर लेंगे, तोड़िए, बात समझ में आ रही तो ट्वेंटी एट एन। अगला वाला बताना प्रोटॉन, प्रोटॉन भी सेम आंसर होगा, प्रोटॉन न्यूट्रॉन सब सेम ही देखिए, है ना। तो क्या करें बताओ, four N A into seven, four N A into seven, check करो भाई, यही इलेक्ट्रॉन है, यही न्यूट्रॉन है, यही प्रोटॉन है, आंसर कितना कितना आया ट्वेंटी एट एन ए। अब वहां आपको जब सवाल आएगा तो सब कुछ थोड़ी पूछ लेगा, एक आध चीज पूछेगा इसमें से, तो मैं आपको सारी बातें एक साथ एक जगह बता दे रहा हूं। अब इसमें से आप अपना वाला सवाल ढूंढ लेना भाई। क्लियर है क्या बताइए? नेट चार्ज के बारे में क्या कहना है आपका? नेट चार्ज के बारे में क्या कहना है भैया? जीरो। क्यों जीरो कूलम बताएं? कई तरीके सोच सकते हैं आप, कई तरीके मतलब कौन कौन से तरीके बताना। पहला तरीका लीजिए, बताना आपके पास फोर एन ए एटम्स आ गए है ना, और एक नाइट्रोजन एटम कैसा न्यूट्रल है, तो फोर एन ए भी कैसे होंगे, न्यूट्रल होंगे, खत्म। एन टू मॉलिक्यूल अगर आपके पास है, बताइए एन टू मॉलिक्यूल कैसा न्यूट्रल है, तो चाहे कितने भी मॉलिक्यूल ले लो न्यूट्रल ही रहेगा। जब एक मॉलिक्यूल न्यूट्रल है तो सारे मॉलिक्यूल न्यूट्रल है, जीरो कूलम। और तरीके से बता देता हूं मैं आपको, देखिए बहुत सारे तरीके हैं। बताइए आपके पास 28 एन ए इलेक्ट्रॉन है और 28 एन ए प्रोटॉन है, तो 28 एन ए इलेक्ट्रॉन का नेगेटिव चार्ज 28 एन ए प्रोटॉन के पॉजिटिव चार्ज को निपटा देगा, और 28 एन ए न्यूट्रॉन्स पे कोई चार्ज होता नहीं है, तो नेट चार्ज कितना हो गया, जीरो। ऐसे ले लीजिए। कितनों को पूरी बात समझ में आ गई?
मिरांडा बाबा का साइन दिखा दो पहले जल्दी से, बात समझ में आ गई। यस गाइस, फटाफट तोड़िए। एक और लगाएंगे क्या? समझ में आके नोट कर लो, एक और लगाते हैं। तो इसके अंदर छोटे छोटे बहुत सारे सवाल थे, वो सब आपने कर लिए। अच्छा एक और बात बता देता हूं आपको, एक और बात ये बता देता हूं, इक्यावन लोग अगर टॉप चैट में धीरे धीरे जनता आती जाती, सो सो के आती जनता, देखिए यही भारतवर्ष में ऐसा ही चलता है, धीरे धीरे देखेंगे, कहेंगे अरे यार मैच में गर्मी बढ़ रही है, आप देखने चलो, पहले रिलैक्स करेंगे, कहेंगे बात तुम लोग शुरू करो, पहली बॉल से तुम लोग देखो। अब देखिए ये भी आप कर सकते थे कि ये जो मॉलिक्यूल्स थे, मॉलिक्यूल्स से डायरेक्ट कूद करके देखिए, यहां से डायरेक्ट कूद करके क्या यहां पे आ सकते थे कि नहीं आ सकते थे? बताना, हमने हायरार्की फॉलो की, वो तो समझ में आ गई बात। क्या मॉलिक्यूल से कूद के डायरेक्ट इलेक्ट्रॉन पे आ सकते थे कि नहीं आ सकते थे? कई तो ऐसे होते हैं भैया, वो आगे उनका आखिरी ओवर में मैच देखने बैठते हैं, कहीं आखिरी दो ओवर देखूंगा वही मेरे लिए मैच है, लास्ट के दो ओवर कह रहे कितने बनाने ये बताओ तुम तो। बताना नंबर ऑफ मॉलिक्यूल से डायरेक्ट नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन पे आ सकते हैं कि नहीं आ सकते? कैसे आएंगे बताओ? बताओ एक मॉलिक्यूल पे फोकस करें फिर, N2 का एक मॉलिक्यूल होता तो कितने इलेक्ट्रॉन होते बताना जरा। N2 का एक मॉलिक्यूल, ध्यान सुनो क्या बोल रहा हूं, N2 का एक मॉलिक्यूल होता तो कितने इलेक्ट्रॉन होते बोलिए। N2 का एक मॉलिक्यूल होता तो कितने इलेक्ट्रॉन होते बताना। दो नाइट्रोजन एटम मिला देना तो N2 के एक मॉलिक्यूल में बताना कितने होंगे, 14 इलेक्ट्रॉन। बोलो भाई, 14 इलेक्ट्रॉन, 14 प्रोटॉन और 14 न्यूट्रॉन, क्लियर एकदम। तो बताइए अगर N2 के एक मॉलिक्यूल में आपको समझ में आ गया 14 इलेक्ट्रॉन है, तो आपके पास N2 के कितने मॉलिक्यूल हैं, ये 2Na है, तो एक मॉलिक्यूल में 14 है तो 2Na में कितने होंगे बताओ, यूनिटरी मेथड। एक मॉलिक्यूल में 14 इलेक्ट्रॉन तो 2Na molecule में क्या सीधे 14 मल्टीप्लाई कर दूं यहां पे, तो बताइए 2Na में डायरेक्ट अगर 14 मल्टीप्लाई करूं तब भी तो आंसर यही आ रहा है 28 Na। कितनों को बात समझ में आई? क्या एटम पे बिना गए भी मैं आंसर निकाल सकता था? यस और नो? क्या तुम में आ गए मेरे दोस्त इस टाइप से? तोड़ो गाइस, चलें, बात समझ में आ गई, दोनों तरीके समझ में आ गए। एटम से गुजरता हुआ भी जा सकता हूं और एटम पे बिना गए डायरेक्ट इलेक्ट्रॉन पे भी कूद के आ सकता हूं। ये बात मैंने क्यों सिखाई भी आपको अगले सवाल में समझ में आएगी, ठीक है। फिलहाल अभी जो आपने एग्जाम्पल किया बताइए, ये N2 कौन था? ये होमोएटॉमिक था, यस। तो आपने अभी जो सवाल लगाया वो होमोएटॉमिक मॉलिक्यूल का सवाल लगाया। अब हम लोग सवाल जो लगाने वाले हैं वो कौन सा लगाने वाले बताओ, कौन सा लगाना चाहिए अगला सवाल?
तू ही मुझको बता दे, जल्दी से बताओ कौन सा लगाएं अगला सवाल। चाचा हेटेरोटॉमिक लगाएं क्या? तो अगला सवाल लीजिए हेटेरोटॉमिक। अगला सवाल प्रस्तुत है, नोट कर लिया सभी ने? चलने आगे, सारी बातें नोट कर लेना, एक एक बात जो बताई जा रही है आपको, ठीक है। तीन नंबर स्लाइड पे आ जाइए। अगला प्रश्न हम लोग लगाने जा रहे हैं, इस बार हम लोग केस लेते हैं किसी हेटेरोटॉमिक मॉलिक्यूल का और उसका नाम है मान लेते हैं CO2, ठीक है। तो बताइए अगर आपको मैं 44 ग्राम CO2 दे दूं, 44 ग्राम CO2, और आपसे सवाल पूछा जाए कि इसके अंदर सारी बातें बताओ, अब सारी बातें क्या क्या, उनकी लिस्ट बना लेते हैं। आइए लिस्ट बनाओ। पहला नोट करो भाई क्या क्या बताना है। Number of moles of CO2, दूसरा number of molecule of CO2, तीसरा आपको बताना है नंबर ऑफ, ये चलो पहले नम, टोटल नंबर ऑफ एटम बता दो। अगला लो number of carbon atoms, number of oxygen atom. सवाल देखिए थोड़े बढ़ गए क्या इसमें? थोड़े सवाल बढ़ गए, बढ़ने भी चाहिए। क्यों बढ़ने चाहिए कारण बताओ, कारण बताओ, नोटिस जारी करो। Total number of electron, total number of proton, total number of neutron और नेट चार्ज। इतनी बातें बतानी है आपको। सवालों की संख्या बताओ मेरे दोस्त, बढ़ गई क्या? सवालों की संख्या क्यों बढ़ गई बताओ, ऐसा क्या हो गया? इस बार आपको थोड़े ज्यादा सवाल क्यों मिले, क्या कारण लगता है आपको? पिछली बार ज्यादा सवाल हैं, गिन लो, एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ नौ, नौ सवाल हैं। पिछली बार कितने थे? कहीं मेरे को उतने ही लग रहे हैं। पिछला गिन लो, पिछले सात सवाल थे, तो सवालों की संख्या बढ़ गई। क्यों बढ़ गई बताओ? ये लॉजिकल पढ़िए चीजों का, है ना, ऐसे नहीं बस अगला सवाल आया लग गया आप कूद पड़े, फिर अगला आएगा फिर कूद पड़ेंगे। तो लॉजिकल चलिए, सिस्टमेटिक। क्यों संख्या बढ़ गई बताइए, टाइप करिए। क्योंकि आपके पास दो डिफरेंट टाइप के एटम्स से क्वेश्चन है हेटेरोटॉमिक मॉलिक्यूल का, और हेटेरोटॉमिक मॉलिक्यूल के केस में बताइए दो डिफरेंट टाइप के एटम्स हैं, तो जब दो डिफरेंट टाइप के एटम्स हैं तो उनके बारे में भी तो जानकारी ले सकता है, बोलो, है ना? वही ले रहा है आपसे, उसको जानकारी चाहिए, कहना मेरे को जानकारी चाहिए भाई। अब जानकारी देखिए सभी को चाहिए होती नहीं, आपको भी चाहिए, इसीलिए आप आए, तो इसको भी चाहिए। बताओ भैया। तो इस बार हम लोग जो सवाल लगाना है हेटेरोटॉमिक मॉलिक्यूल, सब लोग सॉल्व करना शुरू करें सारे आंसर। मेरे को नौ आंसर चाहिए चैट के अंदर फटाफट, नौ के नौ। एक कह रहा सात मई को NEET का एग्जाम होगा। देखो गुरु, तुम्हारा अगर होना होगा तो कभी हो जाए हो जाएगा, और तुम्हारा अगर नहीं होना होगा तो सात करा लो चाहे चौदह करा लो, इवन आउट कभी लगा लो, समझ रहे हो? इसलिए इन सब चिंताओं से मुक्त रहिए कि कब होगा कब नहीं होगा। रौनक कह रहा है ये कैसी केमिस्ट्री पढ़ा रहे हो सर, कुछ समझ में इसको नहीं आ रहा। ये केमिस्ट्री थोड़ी पढ़ा रहे, पागल हो गया, केमिस्ट्री थोड़ी चल रही क्लास ये ये इतिहास पढ़ा रहे हैं, अर्थशास्त्र अभी शुरू करेंगे अगले लेक्चर से। इतिहास चल रहा है अभी फिलहाल, इतिहास चल रहा है, सत, सत्तासी शुरू किया है अभी, हाँ सत्तासी शुरू किया भैया अभी, अभी इतिहास पढ़ा रहे हैं। इतिहास पढ़ा, तुम तैयारी किसकी कर रहे हो? ये इतिहास पढ़ा रहे हैं और ये तैयारी चल रही है हम लोग की यूपीएससी की, समझ रहे हो? यूपीएससी की तैयारी चल रही, सन सत्तासी की इतिहास पढ़ाना है। इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन ये सब आदमियों के नाम है। चलिए सवाल। <laughs> ऐसे बहुत सारे खिलौने मेरे जीवन में आए भैया, तो आप टेंशन मत लीजिए, है ना। मेरे जीवन ऐसे बहुत सारे खिलौनों से भरा हुआ है। कॉन्सेप्ट से भर दूंगा तेरा कोना कोना, खिलौना रिप खिलौना खिलौना रिप खिलौना। थोड़ी ऐसी बात पे लगाइए। ये खिलौना गैंग वाले हैं, खिलौना गैंग वाले। खिलौना गैंग जानते हो? खिलौना गैंग वालों को हर चीज में दिक्कत रहती है, वो रोते रहते हैं जीवन में। चलो भाई लगाइए फटाफट, जिसका जिसका आंसर आता है टाइप करते जाओ।
ठीक है, सबसे पहले शुरुआत करें, हाँ नंबर ऑफ मोल निकालेंगे सबसे पहले ना। नंबर ऑफ मोल कैसे निकालेंगे, देखिए पीछे आपको हायरार्की बताई गई है ना, ये देखिए इसी को फॉलो कर रहे हैं, इसी को फॉलो करते हुए चल रहे हैं, ठीक है। हाँ भाई कितनों को समझ में आ रहा है बिल्कुल बढ़िया से, एक बार सभी लोग अंगूठा दिखाते हैं। हाँ ठीक, तो कहीं और पढ़ लो ना यार, तुम्हें अगर <laughs> मान लो किसी व्यक्ति को दिक्कत होती ना इतनी, तो वो तुरंत चला जाएगा। अगर देखो दो प्रकार के व्यक्ति होते हैं, एक होते हैं समझदार, एक होते हैं मूर्ख। अगर मान लो किसी को समझ में आ रही कोई चीज है ना, तो आराम से पढ़ेगा, और नहीं समझ में आ रही तो चला जाएगा तुरंत, वो बिना बताएगा, वो समझदार होगा तुरंत चला जाएगा, कहेगा भैया चलो कहीं और पढ़ते हैं, वहां जाकर बताएगा नहीं उसको मेरे को समझ में, हम्म, हम्म, समझ रहे हो ये सब जो है, हम्म, आइए समझे। तो बताइए मोलर मास डिवाइड करते हैं, बताओ कितने मोल है भैया, ये सब खिलौना गैंग। वन मोल ऑफ CO2, ठीक है। बताइए मोलर मास डिवाइड कर दिया भैया, one mole of CO2, Na से मल्टीप्लाई कर दूं मॉलिक्यूल निकल आएंगे, है ना। तो बताइए वन इंटू क्या कर दूं Na, ये आ गए भैया मॉलिक्यूल, किसके मॉलिक्यूल आगे बताओ, CO2 के। अब आपको क्या निकालना अगला काम, अगला काम आपको निकालना है टोटल नंबर ऑफ एटम। बताइए एटॉमिसिटी कितनी है इसकी, एटॉमिसिटी कितनी है, हाँ कितनी एटॉमिसिटी दिख रही है CO2 की आपको? रौनक बेटा बताओ कितनी एटॉमिसिटी है, हो कि चले गए? अच्छा तो बताइए एटॉमिसिटी तीन, तो तीन से मल्टीप्लाई करें। हमारे बीच में रौनक नहीं लगता, संपर्क टूट चुका है, कहीं और रौनक करने गया होगा अब। तो बताइए वन एन इंटू थ्री कर दिया, ठीक है ना। तो बताइए नंबर ऑफ एटम्स इतने आ गए, टोटल एटम है इसके अंदर, बताइए कौन कौन से एटम काउंट हुए हैं। कोई पूछा जाए आपसे पूछे कि बताओ इसके अंदर जो थ्री एन एटम्स आपने निकाले हैं इसके अंदर कौन कौन से एटम्स काउंट किए तुमने, तो क्या बताओगे कौन से एटम्स हैं इसके अंदर? कार्बन भी है और ऑक्सीजन भी है, यस। अब बताइए वो पूछ रहा है कार्बन एटम बताओ मेरे को कितने हैं, कार्बन एटम बताना कितने, तो कैसे निकालोगे बताओ? एक मॉलिक्यूल जो CO2 का है वो कैसे बना है? एक मॉलिक्यूल CO2 को अगर आप ध्यान से देखें यहाँ साइड में, तो बताएं एक मॉलिक्यूल CO2 बना हुआ है एक कार्बन एटम से और दो ऑक्सीजन एटम से, यस। तो बताइए एक मॉलिक्यूल CO2 में एक कार्बन एटम है, तो आपके पास जितने मॉलिक्यूल CO2 के हैं क्या उतने ही कार्बन एटम हो जाएंगे? चेक करो, एक मॉलिक्यूल CO2 के अंदर कितने कार्बन एटम आपको नजर आ रहे हैं? वन कार्बन एटम, ठीक है। तो आपके पास जितने मॉलिक्यूल CO2 के हैं यहाँ पे उतने ही कार्बन एटम हो जाएंगे। तो अगर आपसे पूछा जाए कार्बन एटम कितने, तो क्या बोलेंगे? वन इंटू एन, यस और नो। तो ये एटम्स हो गए किसके? कार्बन के। ऑक्सीजन के बताना जरा भाई, तो आप कहेंगे एक CO2 के अंदर बताओ कितने ऑक्सीजन है, दो ऑक्सीजन एटम है एक CO2 molecule में, तो आपके पास जितने CO2 के मॉलिक्यूल है उसमें दो मल्टीप्लाई कर दो, तो ये हो जाएंगे टू इंटू एन, ठीक है, क्लियर है। जरा दोनों को जोड़ दो भाई, इन दोनों को जरा ऐड करना। जैसे आप इन दोनों को ऐड करेंगे तो बताइए टोटल आंसर कितना आ जाएगा, थ्री एन ए। देखो one N A plus two N A, total atom कितने हो गए, थ्री एन ए। क्लियर एकदम मामला? तो यहां तक पहुंच गए। अब आपको निकालने टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितने, टोटल नंबर ऑफ प्रोटॉन कितने, टोटल नंबर ऑफ न्यूट्रॉन कितने, कैसे निकालोगे? अब एक बात बताना, क्या मैं डायरेक्ट मॉलिक्यूल से डायरेक्ट कूद करके यहां पे पहुंच सकता था डायरेक्ट? बोलो भाई, ये बात आपको पिछली क्वेश्चन के अंदर मैंने सिखाई है कि आप मॉलिक्यूल से कूद के डायरेक्ट इलेक्ट्रॉन पे आ सकते हैं, यस, ठीक है। तो बताइए अगर मॉलिक्यूल से कूद के डायरेक्ट इलेक्ट्रॉन पे आना आपको सीखा हुआ है तो बार बार कार्बन एटम पे जाने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि दो प्रकार के एटम है, आपको दोनों को देखना पड़ेगा, फिर उनके इलेक्ट्रॉन जोड़ने पड़ेंगे, टाइम वेस्ट होगा। तो आप सीधे CO2 से कूद के कहां जाओ, इलेक्ट्रॉन पे। डायरेक्ट CO2 से इलेक्ट्रॉन पे जंप मार सकते हैं, यस और नो? तो बताइए डायरेक्ट CO2 से अगर इलेक्ट्रॉन पे आ सकते हैं तो CO2 के अंदर ये ढूंढ लें कितने इलेक्ट्रॉन है, ये ढूंढ लेते हैं कि CO2 के एक मॉलिक्यूल के अंदर कितने इलेक्ट्रॉन है, और डायरेक्ट कूद करके कहां जाएंगे, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन पे, बराबर। अब बताओ मेरे को CO2 के अंदर कितने इलेक्ट्रॉन है, साइड में निकाल लेते हैं कहीं। बताना अगर एक CO2 को अगर आप पकड़ते हैं तो उसके अंदर आपने बोला एक कार्बन है और दो ऑक्सीजन है, तो बताना इलेक्ट्रॉन कितने हैं, छह इलेक्ट्रॉन ये लाएगा और आठ इंटू दो यानी कि सोलह इलेक्ट्रॉन ये लाएगा। तो बताइए क्या बाईस इलेक्ट्रॉन है इसके अंदर? बोलो भाई। हेलो रौनक कहां गए? बाईस इलेक्ट्रॉन है ना। और बताना प्रोटॉन भी उतने होंगे, क्यों प्रोटॉन भी उतने क्यों होंगे? क्योंकि न्यूट्रल है, निकालने की जरूरत ही नहीं है। न्यूट्रल आदमी है तो जितने इलेक्ट्रॉन होंगे उतने ही प्रोटॉन होंगे, ठीक है। न्यूट्रॉन निकालो, कार्बन के पास कितने न्यूट्रॉन है, सिक्स सी ट्वेल्व, तो छह, ऑक्सीजन के पास आठ, आठ इंटू दो सोलह, सेम आंसर। तो बताइए क्या इसके पास न्यूट्रॉन भी उतना ही है? चेक करो भी, चेक करिए। तो बताओ क्या करें, आपके पास अगर Na मॉलिक्यूल है तो एक मॉलिक्यूल में क्या हालचाल है वो देख लो, और Na मॉलिक्यूल से मल्टीप्लाई कर दो, आपको इलेक्ट्रॉन डायरेक्ट मिल जाएंगे। बताओ एक मॉलिक्यूल में कितने इलेक्ट्रॉन है, बाईस। तो आपके पास अगर Na मॉलिक्यूल है तो कितने इलेक्ट्रॉन होंगे, बाईस इंटू Na। बोलो अगर एक मॉलिक्यूल CO2 का है तो बाईस इलेक्ट्रॉन है, तो अगर आपके पास Na मॉलिक्यूल है तो क्या Na मल्टीप्लाई कर दूं सीधे बाईस में? तो यहां पे बताना सीधे बाईस मल्टीप्लाई करते ही क्या आप डायरेक्ट इलेक्ट्रॉन पे पहुंच रहे हैं? तो आंसर हो गया बताओ बाईस इंटू Na। कितने लोगों को बात समझ में आई? तो क्या बीच में से वो मामला खत्म हो गया जो आप पहले एटम पे जा रहे थे ना? ठीक है। तो बताना प्रोटॉन कैसे निकालोगे? सेम कॉन्सेप्ट, इलेक्ट्रॉन पे आ गए तो प्रोटॉन पे भी आ जाइए डायरेक्ट, आप यहां से कूद करके बाईस मल्टीप्लाई, बाईस इंटू एन ए।
न्यूट्रॉन पे और सीधे न्यूट्रॉन पे भी इसी तरीके से आ जाओ, बाईस इंटू एन है, चेक करो भाई, ठीक है एकदम। प्लस Subscription किसी को लेना है, जे स्टार लाइव, मेरा कोड है मेरे दोस्त जे स्टार लाइव, ऐसे यूज कर सकते हैं आप। तो बताना यहां पे नेट चार्ज कितना होगा, जीरो कूलम। क्यों नेट चार्ज जीरो कूलम क्यों होगा? क्योंकि बताइए 22 एनए इलेक्ट्रॉन्स का जो नेगेटिव चार्ज है वो 22 एनए प्रोटॉन के पॉजिटिव चार्ज को निपटा देगा, ये दोनों एक दूसरे को कंपनसेट कर देंगे। 22 एनए न्यूट्रॉन पे कोई चार्ज होता नहीं, नेट चार्ज जीरो। थोड़ी ये बात समझ में आ गई तो नोट कर लो भैया पूरी बात। अब 66 लोग मेरे को नजर आ रहे हैं टॉप चैट के अंदर। रौनक चला गया मेरा दोस्त, इतना इतना पैसे मिला था क्या उसको? कह रहे छोटा रिचार्ज कराया था, दस रुपए खत्म हो गया, एक कॉल करते खत्म हो गया, दूसरी मिस कॉल मारूंगा <laughs> चला गया। वो आए थे मेरे साथ खेलने, उनको क्या पता था खेल उनके साथ हो जाएगा, समझ रहे हैं? इस टाइप से चलता है। ये अलग जगह है मेरे दोस्त, मैं अलग टाइप का व्यक्ति हूँ। जो लोग इस प्रकार के लोग आते हैं इनको पहले बता दूं, अपना समय मत वेस्ट करिए, और भी बहुत सारी क्लासेस हैं, वहां जाइए, हो सकता है आपका पेमेंट भी बढ़ जाए, चार पैसे भी कमा लें, घर भी अच्छा चले और सब कुछ बढ़िया हो। यहाँ आपका सिर्फ समय व्यर्थ होगा अगर आप इस मंशा से आते हैं कि आप सामने वाले का कॉन्फिडेंस डाउन कर सकते हैं, समझ रहे हैं? तो ये सब जीवन गुजर गया मेरा, है ना। ऐसे कितने आए और कितने गए। आइए चलें इसी बात पे चलते हैं आगे, है ना। तो मैं पहले आपका समय बचा रहा हूं, शुभ चिंतक हूं मैं आपका, ठीक है भैया। तो ये भी क्लियर है। अब हम लोग थोड़ा सा और नोट कर लिया, सभी ने सारी बातें नोट कर ली, क्लियर एकदम मामला, ठीक है। अब हम लोग थोड़ा सा घूम करके आते हैं सवाल के अंदर। सवाल के अंदर घूम करके कैसे आएंगे, देखिए घूम करके कैसे आएंगे। वो कहता है कि मेरे दोस्त यहां पे जो टोटल इलेक्ट्रॉन्स आप निकाल के बैठे हो, सवाल सुनना ध्यान से, सवाल को कठिन बनाते हैं थोड़ा, है ना। रौनक लेवल सवाल बनाऊं क्या इसको? Make it on the Raunak level question, या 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 तो चलिए आइए देखें। तो इसको जब ऐसा क्वेश्चन बनाएंगे तो आप क्या करेंगे, देखो आप कहेंगे कि ये 22 एनए इलेक्ट्रॉन है मेरे दोस्त, है ना, इनमें से कार्बन का क्या कंट्रीब्यूशन है और ऑक्सीजन का क्या कंट्रीब्यूशन है। सवाल क्या सुनिए ध्यान से, क्या सवाल पूछा मैंने। आपने टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन तो बता दी, वो आपसे पूछ रहा है ये जो 22 एनए इलेक्ट्रॉन्स हैं इसके अंदर कार्बन का क्या कंट्रीब्यूशन है और ऑक्सीजन का क्या कंट्रीब्यूशन है।
कितने सवाल समझ में आया, निकाल पाएंगे क्या? तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, फिर आपको एटम के थ्रू आना पड़ेगा। देखिए अब मैं सवाल में मजबूर कर रहा हूं आपको कि आप डायरेक्ट मत आइए, CO2 से पहले कार्बन पे जाइए, फिर कार्बन पे जाके फिर ऑक्सीजन पे भी जाइए, और फिर दोनों के अलग अलग इलेक्ट्रॉन निकालिए और फिर नेट इलेक्ट्रॉन की बात करिए। तो क्या मैं आपको मजबूर कर रहा हूं? ठीक है, तो ये है, मजबूर कर दिया जाए।